जय श्री राम दोस्तों, आज की एक और लर्निंग वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम लोग दो ऐसे Swing Trading patterns के बारे में बात करेंगे जो मार्केट में सबसे ज़्यादा बनते हैं और इनके एक्यूरेसी भी सबसे बेस्ट है। इन पैटर्न्स को यूज कैसे करना है, ट्रेड कैसे करना है, कौन से टाइम फ्रेम में इन पैटर्न्स को देखना है, कब एंट्री लेना है इस पैटर्न्स को देखकर, कब एग्जिट करना है, टारगेट क्या होगा, स्टॉप लॉस क्या होगा, एक एक पॉइंट को डिस्कस करेंगे। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करिएगा और इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। चलिए समझते हैं इन दोनों पैटर्न्स को। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं टाइम फ्रेम का कि टाइम फ्रेम क्या यूज करना है Swing Trading के लिए और इन पैटर्न्स को देखने के लिए। तो सबसे पहला टाइम फ्रेम है वन डे और फोर आवर। इन्हीं टाइम फ्रेम को यूज करके आपको एंट्री एग्जिट सारा कुछ करना है और इन्हीं टाइम फ्रेम पर आपको इन पैटर्न्स को भी देखना है। तो सबसे पहला जो हमारा चार्ट पैटर्न है वो है असेंडिंग ट्रायंगल, ठीक है, और दूसरा चार्ट पैटर्न है रेक्टेंगल। तो जब भी आप प्राइस को देखते हैं तो प्राइस सीधे ऐसे मूव नहीं करता है। जब भी प्राइस को देखेंगे तो वो एक हायर हाई हायर लो के फॉर्मेशन में ऐसे प्राइस ऊपर जाता है, ठीक है। तो जब यहाँ से प्राइस चलना शुरू किया, ठीक है, हायर हाई बनाया, फिर हायर लो, फिर हायर हाई, फिर हायर लो, फिर हायर हाई, फिर हायर लो। इसके बाद क्या होगा कि जब यहाँ पर एक हाई लगाएगा, ठीक है, और फिर जब प्राइस नीचे आता है और जो ये प्रीवियस जो लो है, ठीक है, इस लो के ऊपर लो लगाता है और फिर यहाँ से प्राइस ऊपर जाता है और ये जो प्रीवियस हाई है इसी के पास से हाई लगाकर नीचे आता है, ठीक है, रेजिस्टेंस फेस करता है ये जो प्रीवियस हाई है इसी के पास से, और फिर जब आता है नीचे तो ये प्रीवियस जो लो है इसी लो के ऊपर एक लो लगाता है, फिर से प्राइस ऊपर जाता है और जो ये प्रीवियस हाई है इसी के पास से फिर से रेजिस्टेंस लेकर नीचे आता है। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि आपको दो लो मिलते हैं, ठीक है, दो हायर लो मिलते हैं, ठीक है, और यहाँ पर आपको रेजिस्टेंस मिलता है, ठीक है। तो दो बार यहाँ से रेजिस्टेंस मिलता है और दो हायर लो जब मिलता है तब आपको क्या करना है कि यहाँ से एक रेजिस्टेंस जोन ड्रॉ करना है, ठीक है, और नीचे से एक जो ये दो हायर लो हैं, ठीक है, इस दो हायर लो को कनेक्ट करते हुए एक ऐसे ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना है। तो यहाँ पर आपका जो चार्ट पैटर्न बनेगा, ठीक है, वो असेंडिंग ट्रायंगल बनेगा। इस चीज को हम लोग चार्ट पर भी देखेंगे, ठीक है। यहाँ से जो रेक्टेंगल है, ठीक है, रेक्टेंगल में क्या होता है कि जैसे प्राइस यहाँ से चलना शुरू किया, ठीक है, यहाँ से हायर हाई बनाया, यहाँ गया हाई लगाकर जब प्राइस नीचे आया, ठीक है, फिर से जब प्राइस यहाँ से उठता है तो इसी जो प्रीवियस हाई है इसी के पास से फिर से नीचे आने लगता है और जो प्रीवियस लो है इसी लो के ऊपर थोड़ा सा या उसी लो के पास से लो लगाता है, ठीक है, सपोर्ट लेता है और फिर प्राइस ऊपर जाता है। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि आपको एक रेक्टेंगल जो है वो चार्ट पैटर्न बनता हुआ दिखाई देता है।
तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि दो जो हाई है, ठीक है, जहाँ से दो बार रेजिस्टेंस फेस किया है वहाँ पर आपको एक रेजिस्टेंस जोन बनाना है, और जहाँ से दो बार सपोर्ट लिया है, ठीक है, वहाँ पर आपको एक सपोर्ट जोन ड्रॉ करना है। ये किस टाइम फ्रेम पर ड्रॉ करना है, तो आपको वन डे और फोर आवर का जो टाइम फ्रेम है उनको आपको यूज करना है। अब एंट्री को समझते हैं कि एंट्री कब करना है, ठीक है। तो एंट्री करने के लिए आपको फोर आवर का जो है वो टाइम फ्रेम रखना है, ठीक है। फोर आवर पर आपको एंट्री बनाना है, ठीक है। एंट्री कब बनाना है, जब यहाँ से एक ब्रेकआउट हो, ठीक है, और जब ब्रेकआउट हो रहा है, जो कैंडल ब्रेकआउट कर रहा है वहाँ पर एक अच्छा वॉल्यूम क्रिएट हो, ठीक है। एक अच्छे वॉल्यूम के साथ में आपको ब्रेकआउट मिलता है, तब आपको एक साइन मिलता है एंट्री बनाने का, ठीक है। एंट्री कब बनाना है उसको हम लोग बात करेंगे। यहाँ पर भी जब ये, ये ब्रेकआउट होता है, ठीक है, ऊपर के साइड में यहाँ एक अच्छा कैंडल बनता है और ब्रेकआउट होता है, ठीक है, बुलिश कैंडल, और यहाँ पर वॉल्यूम जो है वो भी अच्छा खासा क्रिएट हो रहा है, ठीक है। एक अच्छे वॉल्यूम के साथ में आपको ब्रेकआउट मिल रहा है, तो ये एक अच्छा साइन है एंट्री बनाने का। लेकिन एंट्री कब बनाना है, जब यहाँ से फिर से प्राइस आकर इस जोन पर फिर से सपोर्ट ले और रिटेस्ट करे, ठीक है। रिटेस्ट करने के बाद आपको एंट्री बनाना है। यहाँ भी सेम जब रिटेस्ट कर जाएगा तो रिटेस्ट के बाद आपको एंट्री बनाना है। चलिए इस चीज़ को चार्ट पर देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आईआरसीटीसी का चार्ट है, ठीक है, और टाइम फ्रेम जो है वो फोर आवर का है। तो इसको हम लोग सबसे पहले टाइम फ्रेम को चेंज करके यहाँ से वन डे का करेंगे, ठीक है। और वन डे पर हम लोग को सबसे पहले क्या देखना है, हमें देखना है कि जो हमारा ट्रेंड है वो एक अप ट्रेंड में हो, ठीक है। तो यहाँ पर जब आप देखेंगे, ठीक है, यहाँ पर अगर देखेंगे तो यहाँ पर एक रेजिस्टेंस बन रहा है, ठीक है, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस बन रहा है, ठीक है। यहाँ से अगर देखेंगे तो दो बार जो प्राइस है हमारा वो नीचे आया है, ठीक है। एक बार यहाँ से प्राइस टच करके नीचे आया है, एक बार यहाँ से टच करके प्राइस नीचे आया है, तो यही हमारा एक रेजिस्टेंस होगा, ठीक है। इसके बाद अगर देखेंगे तो यहाँ पर एक लो है, ठीक है, इसके बाद एक यहाँ लो है, तो दो लो को हम लोग कनेक्ट करते हुए एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से एक हम लोग ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, यहाँ से एक ट्रेंड लाइन हम लोग ड्रॉ कर लिए, ठीक है। इसके बाद हम लोग क्या करना है, टाइम फ्रेम को चेंज करना है और फोर आवर पर आ जाना है। देखिए यहाँ से हम लोग ये चार्ट पैटर्न ड्रॉ कर लिए, ठीक है, वन डे पर आकर इसके बाद फोर आवर पर टाइम फ्रेम को कर दिए, ठीक है। इसके बाद आपको एंट्री देखिए कब बनाना है। जब यहाँ देखेंगे तो एक अच्छा ब्रेकआउट हुआ है, ठीक है। थोड़ा सा चार्ट को बड़ा कर लेते हैं। यहाँ अगर देखेंगे तो यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ है, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे तो एक अच्छे बुलिश कैंडल के साथ में ब्रेकआउट हुआ है। यहाँ पर वॉल्यूम भी अच्छा खासा क्रिएट हुआ है, ठीक है, अच्छे वॉल्यूम के साथ में ब्रेकआउट मिला है। यहाँ पर इससे पहले देखेंगे तो बहुत छोटा छोटा वॉल्यूम बन रहा था, ठीक है। इसके बाद एक बड़ा वॉल्यूम बना और इस बड़े वॉल्यूम के साथ में यहाँ ब्रेकआउट मिला, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्या वेट करना है, रिटेस्ट का। फिर यहाँ रिटेस्ट हुआ, ठीक है। रिटेस्ट होने के बाद यहाँ एक बुलिश कैंडल क्लोज दिया, तो यहाँ पर आप एंट्री बना सकते हैं, ठीक है। और जो स्टॉप लॉस होगा वो इस जो ये रेजिस्टेंस है, ठीक है, जब ये ब्रेकआउट हो गया तो ये हमारे लिए अब क्या हो जाएगा, सपोर्ट हो जाएगा। तो इस सपोर्ट के नीचे आपको स्टॉप लॉस रखना है, ठीक है। और यहाँ जब आपका एंट्री बना, यहाँ आपका स्टॉप लॉस हुआ, ठीक है, इस रेजिस्टेंस के नीचे। यहाँ से आप जब मेजर करेंगे तो यहाँ से जब आप एंट्री बनाएं, ठीक है, तो यहाँ से आपका स्टॉप लॉस कितने पॉइंट का आ रहा है, 45 पॉइंट का, ठीक है। यहाँ से 45 पॉइंट का आपका स्टॉप लॉस आ रहा है और मैक्सिमम आप देखेंगे तो 11% का आपका स्टॉप लॉस आ रहा है, ठीक है। 11% का आपका मैक्सिमम 10.6 है, यानी कि मान लेते हैं कि 11% का आपका स्टॉप लॉस है, यानी कि 45 पॉइंट का आपका स्टॉप लॉस है। तो यहाँ से आपका जो टारगेट होगा वो कितना होना चाहिए, वन इस टू थ्री, ठीक है, या वन इस टू टू, दोनों में से कोई भी आप रिस्क टू रिवार्ड लेकर चल सकते हैं। तो हम लोग यहाँ से वन इस टू टू ही हर जगह लेकर चलेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ से हम इसको इरेज कर लेते हैं। सबसे पहले देखिए इस कैंडल में हमारा एंट्री बना, ठीक है। यहाँ से हमारा स्टॉप लॉस कितने पॉइंट का होगा, 45 पॉइंट का, ठीक है। यहाँ से 45 पॉइंट का हमारा स्टॉप लॉस बन रहा था, ठीक है। तो यहाँ से हमारा रिस्क टू रिवार्ड कितना होना चाहिए, वन इस टू टू, ठीक है। तो वन इस टू टू अगर करते हैं तो हमारा कितना होगा, 90 पॉइंट का टारगेट होगा। या अगर आप चाहें तो वन इस टू थ्री भी लेकर चल सकते हैं, ठीक है। आप अपने हिसाब से रिस्क टू रिवार्ड लेकर चल सकते हैं, वन इस टू थ्री या वन इस टू टू रखकर आप चल सकते हैं। तो हम लोग वन इस टू टू ही हर जगह देखेंगे, ठीक है। तो ये तो एक पैटर्न हो गया, आगे भी देखते हैं, ठीक है। यहाँ से अगर हम आगे चलते हैं, देखिए इसको छोटा कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर भी अगर देखेंगे, ठीक है, इसको वन डे पर फिर करते हैं। देखिए यहाँ अगर आप देखेंगे, ठीक है, वन डे के टाइम फ्रेम पर, तो यहाँ से जो हमारा ट्रेंड है वो अप ट्रेंड में है। तो अगर हमारा अप ट्रेंड चल रहा है तो उसी ट्रेंड के डायरेक्शन में अगर ट्रेड मिलता है तो ज़्यादा कॉन्फिडेंस रहता है कि वो हमारा ट्रेड जो है वो सक्सेसफुल होगा, ठीक है। और एक चीज़ कि ट्रेंड के डायरेक्शन में ही आपको ट्रेड बनाना है, ठीक है। अगर यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि एक बार, दो बार और तीसरे बार यहाँ पर अभी टच किया है, तो ये हमारा एक रेजिस्टेंस है, ठीक है। यहाँ से हम एक रेजिस्टेंस जोन अपना ड्रॉ करेंगे। यहाँ रेजिस्टेंस जोन जब आप ड्रॉ कर रहे हैं तो यहाँ से जो प्राइस है वो एक बार टच करके नीचे गिरा है, दूसरा बार टच किया है और फिर प्राइस नीचे आया है। और यहाँ से एक हमारा ट्रेंड लाइन भी बन रहा है, यहाँ एक लो लगाया है, ठीक है, हायर लो। इसके बाद अगर देखेंगे तो यहाँ पर भी एक हायर लो है, ठीक है, यहाँ पर भी एक हायर लो है और यहाँ पर भी एक हायर लो है वन डे के टाइम फ्रेम पर। तो दो हायर लो को कनेक्ट करते हुए क्या करना है, हमें एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना है जो हम लोगों ने ड्रॉ किया। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, टाइम फ्रेम को चेंज करके फोर आवर पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर जब हम फोर आवर पर आते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ब्रेकआउट नहीं हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर जब ब्रेकआउट होता है एक अच्छे वॉल्यूम के साथ में, ठीक है, और एक अच्छा बुलिश कैंडल बनता है और फिर रिटेस्ट करता है, तब हम लोग यहाँ पर अपना एंट्री बना सकते हैं, ठीक है। और भी दूसरा स्टॉक है उसमें हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहले हम लोग यहाँ देखते हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर देखेंगे तो क्या हो रहा है, हमारा जो प्राइस है वो इस जोन से बार बार टच करके प्राइस नीचे आ रहा है, ठीक है। यहाँ से टच करके प्राइस नीचे आ रहा है और यहाँ से हमारा जो प्राइस है वो टच करके क्या हो रहा है, प्राइस ऊपर उठ रहा है, ठीक है, वन डे के टाइम फ्रेम पर। तो सबसे पहले अब वन डे के टाइम फ्रेम पर जब हम लोग सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ कर लिए, इसके बाद हमें क्या करना है, टाइम फ्रेम चेंज करना है और फोर आवर पर आ जाना है, ठीक है। देखिए जब हम लोग टाइम फ्रेम चेंज किए, ठीक है, टाइम फ्रेम चेंज करके हमें छोटे टाइम फ्रेम पर आ जाना है फोर आवर पर, और इसके बाद हमें ब्रेकआउट देखना है, ब्रेकआउट प्लस रिटेस्ट हमें देखना है। तो यहाँ सबसे पहले हमें क्या देखना है कि हमारा जो प्राइस है वो अप ट्रेंड में होना चाहिए। तो यहाँ से अगर आप देखेंगे तो प्राइस हमारा क्या है, अप ट्रेंड में है, ठीक है। यहाँ से प्राइस उठा, फिर से हाई लगाया और फिर प्राइस नीचे आया, लो लगाया, फिर प्राइस हाई लो, ठीक है, यहाँ लो लगाया, फिर से प्राइस उठा, हाई लगाया, फिर से नीचे आया, लो लगाया। यहाँ क्या हुआ कि प्रीवियस हाई के पास से ही बार बार रेजिस्टेंस ले रहा है। तो जब दो बार रेजिस्टेंस लिया तो हम लोग रेजिस्टेंस जोन ड्रॉ कर लिए, दो बार जब सपोर्ट लिया तो हम लोग एक सपोर्ट जोन भी ड्रॉ कर लिए। इससे पहले देखेंगे तो यहाँ रेजिस्टेंस भी लिया है, यहाँ भी रेजिस्टेंस लिया है, तो ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हो गया, ये एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस हो गया। जब इसका ब्रेकआउट मिला, ठीक है, इसका जब ब्रेकआउट मिला इस कैंडल में, तो इस कैंडल में अगर देखेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर वॉल्यूम भी हमारा जो है वो अच्छा खासा क्रिएट हुआ है, ठीक है, वॉल्यूम भी अच्छा खासा क्रिएट हुआ है, अच्छे वॉल्यूम के साथ में ब्रेकआउट दिया है। इसके बाद जब यहाँ से प्राइस नीचे आया, रिटेस्ट किया, तब हम लोग अपना यहाँ पर एंट्री बनाएंगे। स्टॉप लॉस क्या होगा, इस रेजिस्टेंस के नीचे, जो अब हमारे लिए क्या होगा, सपोर्ट बनेगा, ठीक है। यहाँ सपोर्ट बन गया, जब ये ब्रेकआउट हुआ, प्राइस नीचे आया, यहाँ सपोर्ट लिया, रिटेस्ट किया, तो ये अब रेजिस्टेंस जो है ये हमारा क्या होगा, अब सपोर्ट बन जाएगा। तो इस सपोर्ट या रेजिस्टेंस जो भी आप कहिए, ठीक है, इसके हम लोग नीचे अपना स्टॉप लॉस रखेंगे और इस कैंडल में हम लोग अपना एंट्री बनाएंगे। तो यहाँ से अगर देखें, ठीक है, यहाँ से अगर हम देखते हैं तो यहाँ हम लोग अपना एंट्री बनाएं, ठीक है, इस कैंडल में ये जो कैंडल क्लोज दिया, इस कैंडल में हम लोग अपना एंट्री बनाएं। इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, ठीक है।
जो ये कैंडल क्लोज दिया है इस क्लोज में हम लोग अपना एंट्री बनाएं और इस जोन के नीचे हम लोग क्या करेंगे, अपना स्टॉप लॉस रखेंगे, ठीक है। थोड़ा सा नीचे हमें हमेशा स्टॉप लॉस रखना है, ठीक है, टाइट स्टॉप लॉस हमें नहीं रखना है, ये आपको ध्यान रहे। इसके बाद हमारा जो स्टॉप लॉस जो बन रहा है वो कितने पॉइंट का बन रहा है, अठारह पॉइंट का स्टॉप लॉस बन रहा है, यानी कि सेवन पॉइंट फोर परसेंट का स्टॉप लॉस बन रहा है। तो हमारा टारगेट क्या होना चाहिए, one is to two. One is to two अगर करते हैं, ठीक है, तो हमारा वन इज टू टू जो है वो टारगेट आप देख सकते हैं अचीव हो चुका है, ठीक है। ये हमारा कौन सा चार्ट पैटर्न है, रेक्टेंगल चार्ट पैटर्न है, ठीक है। तो ऐसे आपको स्टॉप लॉस और टारगेट फाइंड आउट करना है। यहाँ पर वॉल्यूम भी हमारा जो है वो अच्छा खासा मिला है, ठीक है, और रिटेस्ट भी हुआ है। आगे देखते हैं, ठीक है, आगे देखते हैं। फिर से हम लोग क्या करेंगे, अपना टाइम फ्रेम जो है उसे हम वन डे करेंगे। तो यहाँ से हम लोग सबसे पहले टाइम फ्रेम को चेंज करके वन डे कर लेते हैं, ठीक है। वन डे करने के बाद अगर यहाँ पर आप देखेंगे, ठीक है, वन डे करते हैं, ठीक है, और वन डे करके हम आगे चलते हैं तो यहाँ पर अगर देखते हैं तो यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस जोन बन रहा है वन डे के टाइम फ्रेम पर, ठीक है। और नीचे से अगर देखेंगे तो हमारा एक ट्रेंड लाइन भी बन रहा है यहाँ पर, ठीक है, ये एक ट्रेंड लाइन भी बन रहा है। तो जब हम लोग एक रेजिस्टेंस अपना देख लेते हैं और ट्रेंड लाइन देख लेते हैं, इसके बाद हमें एंट्री बनाने के लिए टाइम फ्रेम चेंज करके हम लोग फोर आवर पर आ जाएंगे, ठीक है, फोर आवर पर आ जाएंगे। यहाँ जो हमारा ट्रेंड है वो भी अप ट्रेंड में है, ठीक है। यहाँ पर हमें रेजिस्टेंस मिला, ठीक है। यहाँ से क्या हुआ, प्राइस एक बार टच करके नीचे आया, दूसरे बार गया टच किया नीचे आया, तीसरे बार यहाँ टच किया थोड़ा सा नीचे आया, और यहाँ से हमारा जो लो है ये लो भी शिफ्ट होकर ऊपर जा रहा है, ठीक है, हायर लो बन रहा है। तो दो हायर लो को कनेक्ट करते हुए हम लोग एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किए और दो जो रेजिस्टेंस बना, ठीक है, दो बार जब टच करके प्राइस नीचे आया तो यहाँ हम लोग अपना रेजिस्टेंस ड्रॉ किए। इसके बाद क्या हुआ, यहाँ से अगर देखेंगे, ठीक है, इसको हटा लेते हैं, यहाँ से अगर देखेंगे तो क्या हुआ, हमारा जो प्राइस है यहाँ से अगर देखेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर हमारा ब्रेकआउट हुआ है, ठीक है। ये जो कैंडल है ये ब्रेकआउट दिया है, देखिए ये जो कैंडल है ये हमारा ब्रेकआउट दिया है, ब्रेकआउट करके क्लोज दिया है, ठीक है। यहाँ पर वॉल्यूम देखेंगे तो वॉल्यूम भी अच्छा बना है, ठीक है, अच्छा खासा वॉल्यूम क्रिएट हुआ है। तो ये अच्छा खासा वॉल्यूम के साथ हमें ब्रेकआउट दिया है, तो हम लोग यहाँ पर नहीं, अभी रिटेस्ट का वेट करेंगे। प्राइस क्या हुआ, ऊपर गया, नीचे आया, रिटेस्ट किया और जब एक कैंडल क्लोज दिया, ठीक है, जो कैंडल यहाँ सपोर्ट लिया उसके ऊपर जब क्लोज दिया तो इस कैंडल में हम क्या करेंगे, अपना एंट्री बनाएंगे। स्टॉप लॉस क्या होगा, इस रेजिस्टेंस के नीचे ये जो सपोर्ट है, ठीक है, क्योंकि पहले ये रजिस्टेंस बना, इसके बाद जब प्राइस ब्रेकआउट किया, ब्रेकआउट करने के बाद जब यहाँ रिटेस्ट किया तो अब ये हमारा किस लिए काम करेगा, सपोर्ट की तरह काम करेगा। तो जब यहाँ से प्राइस सपोर्ट लेकर प्राइस ऊपर गया, क्लोज दिया, तो इसी सपोर्ट के नीचे हम लोग अपना स्टॉप लॉस रखेंगे और इस क्लोज पर हम लोग अपना एंट्री बनाएंगे। यहाँ से आपको फिर दिखाना नहीं पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा वन इस टू टू है, ठीक है, या वन इस टू थ्री है, वो अचीव हो चुका है। इसके बाद अगर आगे चलते हैं इसी में, तो यहाँ पर अभी जो है फ़िलहाल में यहाँ अभी क्या हो रहा है, एक रेजिस्टेंस जोन बन रहा है, ठीक है। यहाँ पर एक रेजिस्टेंस जोन बन रहा है और यहाँ से अगर देखेंगे तो एक ट्रेंड लाइन भी हमारा फॉर्मेशन हो रहा है, लेकिन अभी जो है ये ब्रेकआउट के पास नहीं पहुँचा है। अगर यहाँ ब्रेकआउट होता है एक अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ में, फिर रिटेस्ट करता है, तब हम लोग यहाँ पर अपना एंट्री बना सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट लर्निंग वीडियो के साथ में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।